Fertilisation, external fertilisation और इंटरनल फर्टिलाइजेशन। इसके बाद में हम बात करते हैं Post Fertilization के बारे में। तो हमने कभी जो चर्चा करी है कि जो फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होती है उसमें क्या होता है, गैमेट का, सॉरी, उसमें जाइगोट का फॉर्मेशन होता है। तो क्या हो रहा था फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस में, क्या हो रहा था, जाइगोट बन रहा था। फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया के दौरान क्या बन रहा था, जाइगोट बन रहा था। तो Post Fertilization में क्या होगा, जाइगोट से क्या बनेगा, एम्ब्रियो का निर्माण होगा या भ्रूण का निर्माण होगा और इसके बाद में ऑर्गेनिज्म का निर्माण होगा। तो ये जो प्रक्रिया होती है ये Post Fertilization की प्रक्रिया के अंतर्गत आती है। तो जाइगोट क्लीवेज के माध्यम से वो क्या करेगा, क्लीवेज के माध्यम से कोशिका का समूह बनाएगा। फॉर एग्जांपल ये एक जाइगोट है, इसमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स कैसे हो गए, डिप्लॉइड हो गए हैं। ये क्या करेगा, दो भागों में बटेगा। इस प्रकार से इसमें क्लीवेज की प्रोसेस होगी। हम यदि हम बताएँ तो इस प्रकार से ये कोशिकाओं का एक समूह बना लेगा, ठीक है। तो इस स्थिति को कहते हैं मोरुला। इस स्टेज को क्या कहते हैं, मोरुला अवस्था कहते हैं। इसके बाद में फिर इसमें और कुछ चेंजेस होते हैं और गेस्टुला अवस्था बनती है, ब्लास्टुला बनती है, ब्लास्टुला के बाद में गेस्टुला बनती है और भ्रूण का निर्माण हो जाता है, ठीक है। और इस प्रकार से भ्रूण से नए ऑर्गेनिज्म का निर्माण होगा। तो इस जो प्रोसेस की मतलब जाइगोट से एम्ब्रियो के निर्माण की प्रक्रिया को एम्ब्रियोजेनेसिस कहा जाता है। क्या कहते हैं, एम्ब्रियोजेनेसिस। तो एम्ब्रियोजेनेसिस की प्रक्रिया के द्वारा Post Fertilization में एम्ब्रियो का निर्माण होगा और आगे चल के फिर ये एक ऑर्गेनिज्म का निर्माण होता है। तो ये होता है आपका Post Fertilization की इवेंट्स। तो हमने प्री फर्टिलाइजेशन देखा, फर्टिलाइजेशन देखा और Post Fertilization देखा। प्री फर्टिलाइजेशन के अंदर हमने गैमेटोजेनेसिस के बारे में बात करी और उसके साथ साथ में हमने गैमेट ट्रांसफर के बारे में बात करी। जबकि Post Fertilization के अंदर हमने क्या किया कि गैमेट आपस में किस प्रकार से संयुग्मित होते हैं। एक गैमेट के संयुग्मन को सिनगेमी भी कहा जाता है, एक वर्ड और उपयोग किया जाता है सिनगेमी। तो उसके द्वारा जाइगोट का निर्माण होता है। जाइगोट जो होता है वो कैसा होता है, द्विगुणित होता है। और आगे Post Fertilization के अंतर्गत क्या होता है, जाइगोट से एक एम्ब्रियो का निर्माण होता है एम्ब्रियोजेनेसिस की प्रक्रिया के दौरान, और एम्ब्रियो से फिर क्या होगा, नए ऑर्गेनिज्म का निर्माण होगा। तो इस प्रकार से आज हमने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर जितने भी इवेंट्स होती है उसके बारे में हमने आज चर्चा कर ली। हम देखते हैं नेक्स्ट अब जो चैप्टर है उसके बारे में चर्चा करते हैं।